आज हम बात करने वाले हैं Git की, Git की बात क्यूं करने वाले हैं क्योंकि आज के टाइम में हर एक कंपनी चाहे वो एक कमरे की हो, चाहे वो एक कमडरी में काम करती हो, चाहे वो मल्टिनेशनल कंपनी हो, चाहे वो इंडियन हो, पाकिसानी हो, चाहे अमेरिकन ही क्यों ना हो, सार गिट होता कि है इसके बारे में बताने से पहले मैं बताता हूँ एक प्रोब्लम जो कि software companies को आती थी क्या होता था कि मालो पांच लोग developer 1, developer 2 और developer 5 तक एक project पर काम कर रहे हैं तो उनको बहुत सारी problem आती थी क्यों क्यों कि इस बंदी ने अपना काम कर दिया इस बंदी ने अपना काम करते हैं अब कोड को merge कैसे करना है तो उसके लिए कुछ problem क्या आती थी कि कोड को में merge कैसे करना है अगर हमारा code कुछ खो जाता है let's say कि developer 1 ने काम करा और 5 ने गलती से delete कर दिया या फिर भईया खुननस में आके जानबुज के भी delete कर दिया तो उस code को हम कैसे वापिस लेके आएंगे यह भी था अब मालो कोई developer काम भी कर रहा उसकी machine खराब हो एक से computer खराब हो गया तो वह कैसे लेके आएंगे अब कई बारा ऐसा होता था कि अपने पुराने वाला code था ठीकता बट हमने नया ऐसा कुछ काम करा कोई नया नो सीखिया बंद आया चाला दिमाक लगा दिया उसने और वाला भी code खराब करें तो हमें पुराना code चाहिए तो वह हम कैसे लेके आएंगे तो हमारे पास बहुत सी प्रोब्लम थी राइट तो पांच और डॉलोप पट ने सोचा क्या करें सो फेरे का इडिया या कि solution क्या है solution है हमारे पास git अचा git क्या होता है यह चीज तो मैं आपको बताऊंगा बट solution क्या क्या देता है देखो git का यूज करना है पहली बात हो कोई मुश्किल नहीं है जस्ट आपको git के साथ में एक दो फाइल्स एड़ गरनी होती है और आपका इस line number पे इस developer ने इस दिन ये वाला काम करा था राइट कभी खोएगा निकोड आप कोई भी पुराना कोड चाहे वो अगर आप का project 10 सल पुराना है और 10 साल से git यूज करे तो आप 10 साल पुराना कोड भी निकाल सकते हो राइट share करने के लिए बहुत easy रहता है पहले एक developer git के उपर अपना कोड पुष करेगा second developer कुछ पुष करने से पहले पहले वाला जो server पर कोड पड़ा है उससे पुल लेगा यानकि उससे अपना code को डाउनलोड करेगा डाउनलोड करके और बाद में अपना code को अपलोड कर देगा ठीक है और git इतना smart होता है ना कि अगर जब अपने सारी चाहे में प्रवाइड कर दी राइट गिट एक काम कैसे करता है किट एक काइंड ओफ आप यह कह सकते हो कि एक repository होती है ठीक है इसे developer 1 को क्या करता है यहां से branch करता है branch करतने का मतलब क्या होता है कि इसके copy बना लेता है अपने system पर और यह copy manually नहीं बनानी सारी developer ने अपनी copy ले ली अपना अपना काम करा और इस git को पर पुश कर दिया git को लग रहा है कि कुछ problem आएगी तो वो क्या करता है उस developer को बताया था भाया तुम्हारी code में कुछ problem है क्योंकि तुमने developer 5 ने और developer 1 ने कुछ code में गडबड करी है ठीक है तो उन दोने को बत डेट और तारीक होती है उसके उपर एक ID होती है हर एक जब भी developer कोई code डाउनलोड या अपलोड करता है तो उसके एक ID बन जाते है उस ID वह सारी mention होती है महाँ पे उस ID को पर जाओ code आपको मिल जाएगा time के साथ भी सब कुछ मिल जाते है तो आप git को use कैसे कर सकते है तीन इसकी major website है तीनों पर फ्रीली यूज़ कर सकते हो देखो जब आप एक बहुत बड़ा project बनाते हो ना तब आपको पैसे देने पड़ते हैं पर आपको छोटे लेवल पर सीखने के लिए बनाते हो तो आपको आपके लिए git free है तीनों जगे आप पर ठीक है GitHub पे भी कुश कर करता हूं कि git को आपको यूज़ करने के लिए GitHub वाल्य अपसाइट GitHub यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर आपका open होगा यहाँ पर अपना just login वगरा करना है और आपका open हो जाएगा और second चीज जैसे कि मैं आपको हल्का सा दिखा देता हूं मेरा account दिखा देता हूं आपको आपको यहां पर देखो मैंने इतनी सा repositories में काम कर रखा है जैसे कि मैं करता हूं अब कुछ भी सैंपल कोड रखता हूं तो मालो मैं कुछ सीख रहा हूं तो मैं यहीं पर upload कर देता हूं और मालो मेरा PC अगर खराब भी हो गया मैं office में भी सीखता हूं घर पे भी सीखता तो मैं यहां से code pull and push कर सकता हूं बहुत इजी होता है अब जैसे कि यह मैंने एक library बना रखी है इसको उपर मैं जाओंगा अगर मुझे कभी use करना हो तो मैं क्या करूंगा यहां से क्लोन कर लूँगा यहां से दो commands होती है यहां से zip की download भी कर सकते हो आप यहां से कर सकते हो उसको merge request आती है तो यहां पर जैसे कि मैं एक new pull request कर दूँगा जैसे कि मेरे एक फ्रेंड ने निक फ्लिक्स ने यहां बेक मुझे दिया कि improving placeholder यहां पर इसमें थोड़ा सा code change करके दिया है कि तब यह इसको approve कर दो अब मान लो कि मैं अब चाहूं क्योंकि यह मेरी repository है तो मै इसको हटा सकता हूं ठीक है तो team lead वही काम करता है team lead उसको देखता है कि मुझे merge करना या नहीं करता है से code review भी हो जाता है तो इसलिए हम basically kit use करते है so thanks watching this video channel को subscribe करना मत भूलेगा क्योंकि मैं आने वाली वीडियो में आपको बताने वाला हूं जीरा क्या होता है ठीक है kitchen वा जालेगी करी दीक है